Hello guys, welcome back to my channel, welcome to finance market, welcome to another video. Guys, इस वीडियो के अंदर आप लोग जानेंगे South Indianbank से जुड़ी हुई एक अपडेट के बारे में। Southindianbank के अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है या आपने पहले से कुछ इसके शेयर्स बाई कर रखे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इस बैंक में पल पल की सिचुएशन में क्या हो रहा है। तो यहाँ पे आज की इस वीडियो के अंदर आपको पता चलेगा कि एक South Indianbank के अंदर क्या हो रहा है। Southindianbank के जो एमडी और CEO हैं, जिनका नाम है मुराली कृष्णा, इनका नाम थोड़ा डिफिकल्ट है, मुराली रामाकृष्णन। तो इन्होंने क्या रिस्पॉन्ड किया है इस बैंक से जुड़े हुए कुछ पैरामीटर्स को डिस्कस करने के लिए, उसको हम लोग जानेंगे। सबसे पहले आप लोगों के सामने Southindianbank के ग्राफ के ऊपर हम लोग थोड़ा अपनी नज़र को डालने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप लास्ट के पाँच दिनों का ग्राफ देखेंगे तो सिचुएशन आप देखें तो इसके अंदर डिक्लाइन जा रही है, यानी पाँच दिन में ये नीचे की तरफ जा रहा है। वही वन मंथ की सिचुएशन अगर आप देखें तो इसके अंदर जो नेट मूवमेंट है वो ऊपर की तरफ है, जिसमें हाई बनाता है ये 10.65 का नाइन्थ दिसंबर को और लो बनाता है 6.6 का ट्वेंटियथ नवंबर को। वहीं अगर तीन महीने का ग्राफ देखें लास्ट के तो उसमें हाई वही है 10.65 का नाइन्थ दिसंबर 2020 को एंड लो है 6.25 का नाइनटीन्थ अक्टूबर 2020 को बनाया था। लास्ट के अगर आप एक साल का ग्राफ देखेंगे तो एक साल में ये सिचुएशन है आपके सामने। हाई बनाया है 11.45 का, जो कि ट्वेंटी फर्स्ट जून 2020 को, ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 2020 को, एंड लो अगर आप देखें तो 4.8 का है, जो कि बनाया था ट्वेंटी थर्ड मार्च 2020 को, जब लॉकडाउन वाली सिचुएशन शुरू हो रही थी। उसके बाद से अगर देखें तो इसके अंदर थोड़ी रिकवरी आती हुई दिखाई दे रही है, फिर यहाँ पे जंप आता है, फिर धीरे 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 ओवरऑल ये सिचुएशन आ रही है। तो इसको देख करके ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गिरेगा, थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है। अगर आप कल के दिन का चार्ट देखें तो कल के दिन ओपन हुआ था 9.60 के ऊपर और वहाँ से 9.00 का लो यानी 60 पैसे का लो बना देता है और हाई सिर्फ 5 पैसे का। तो ये एक गिरावट थी, लगभग 4.17% डाउन क्लोज हुआ कल के दिन, ट्यूसडे के दिन। और टोटल जो कल वॉल्यूम ट्रेड हुआ था 20.2 यानी 2 करोड़ 20.2 मिलियन यानी 2 करोड़ 2 लाख 69,005 क्वांटिटीज़। मार्केट कैप अगर आप देखें इस बैंक के लिए तो 1664 यानी 1664.94 करोड़ है।
रिटर्न्स पर रिटर्न परसेंट देखें तो ईयर टिल डेट में 8.91 परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है, एक हफ्ते में 3.66 परसेंट का नेगेटिव रिटर्न, वही एक महीने में 37.31 परसेंट का पॉजिटिव, तीन महीने में 27.78 परसेंट का पॉजिटिव, सिक्स मंथ में 32.37 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। वही एक साल में देखें तो 12.80 का नेगेटिव रिटर्न है। अब बात करते हैं सीधे अपडेट की, तो आपके सामने ये अपडेट है C N B C N B C T V eighteen की ये रिपोर्ट है जिसके आधार पर मैं आप लोगों को अपडेट कर रहा हूँ। तो यहाँ सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि बैंक के पिछले क्वार्टर का क्या हिसाब किताब रहा है शॉर्ट में। देखिए, सितंबर क्वार्टर की अगर आप बात करेंगे तो बैंक ने जो नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया था उसमें 23 परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला था और नेट प्रॉफिट निकल के आया था 65.09 करोड़। होपफुली आप ये जो स्क्रीन है इसको देख पा रहे होंगे, आपको ये इसके अंदर सब कुछ लिखा है, मैं आपको बहुत ध्यान से सुनिएगा, बता रहा हूँ ध्यान से। वहीं अगर आप क्वार्टर टू के 2019 के क्वार्टर टू में देखेंगे तो जो प्रॉफिट था 84.48 करोड़ था। अगर आप डिफरेंस निकाल करके ओरिजिनल क्वांटिटी से डिवाइड करेंगे तो 23 परसेंट का नेगेटिव ग्रोथ दिखेगी, यानी डिक्लिनेशन देखने को मिलेगा। टोटल इनकम की बात करें इन क्वार्टर टू 2020 तो इसमें two thousand one hundred thirty eight point seven four crore की इनको टोटल इनकम गेन हुई है। वहीं अगर हम 2019 2020 के सेशन की बात करें क्वार्टर टू की, यानी सितंबर 2019 की, तो उसमें इनको 2203.18 करोड़ की इनको इनकम गेन हुई थी। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं डिक्लाइन हो रही है इनकम। I understand कि ये बहुत ज़्यादा डिक्लिनेशन नहीं है, थोड़ा सा ये इतना होता रहता है ऊपर नीचे। अब बात करें निम की, निम का मतलब होता है नेट इंटरेस्ट मार्जिन, राइट। तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन अगर हम देखें क्वार्टर टू के लिए तो 1898.84 करोड़, जबकि क्वार्टर टू 2019 की बात करें तो nineteen thousand fifty three, nineteen hundred fifty three point nine seven crore था। तो यहाँ पे भी अगर आप देखें तो थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है। निम, निम मतलब नेट इंटरेस्ट मार्जिन। अब अगर बात करें मुराली रामाकृष्णन एमडी और CEO ने बैंक के इम्प्रूविंग क्वालिटी या फंडामेंटल्स के ऊपर क्या अपने you know अपने एजम्पशंस दिए हैं, अपने सजेशंस दिए हैं, उसको अगर हम देखें तो इन्होंने कहा कि बैंक जो है अपने फंडामेंटल्स को इम्प्रूव करने के लिए हर तरीके से कोशिश कर रहा है, उसके ऊपर हर एंगल से, हर फ्रंट से तैयारी कर कर रहा है। और यहाँ पे जो अपने FUNDAMENTAL को इम्प्रूव करने के लिए ये और सेवन फिफ्टी करोड़ रुपीस को ये अरेंज करने की व्यवस्था करने वाले हैं और उसके लिए राइट प्राइस डिसाइड करेगा बैंक का बोर्ड आने वाले टाइम में। और यहाँ पे नेट इंटरेस्ट मार्जिन के लिए इन्होंने कहा कि जो बैंक है आने वाले कुछ महीनों में यानी फिस्कल ईयर 2021 के लिए जो इसका निम यानी नेट इंटरेस्ट मार्जिन होगा 2.6 से लेकर 2.7 परसेंट तक का हो सकता है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। अब इन्होंने एसेट क्वालिटी को क्या लेकर के कहा? एसेट क्वालिटी पे इन्होंने कहा कि मॉरिटोरियम जो बुक है बैंक की अभी at the end of August 2020 वो है 17,000 करोड़ रुपए की, ठीक है, जिसमें से 1700 करोड़, लगभग 1700 करोड़ 10% बनता है total moratorium book value 17,000 crore की अगर आप निकालेंगे तो तो 1700 करोड़ जो है मोस्ट लाइकली ये एनपीए बनने वाला है, ऐसा इनका खुद ही कहना है। जिसमें से आ, अगर आप देखें तो उसके अलावा भी 1700 करोड़ के अलावा इन्होंने कहा कि 1200 करोड़ रुपए का जो एनपीए है उसके ऊपर रीस्ट्रक्चरिंग का काम अभी चल रहा है। तो अगर देखें तो बैंक जो है अपना FUNDAMENTAL को वाकई में इम्प्रूव करते हुए स्ट्राइव कर रहा है। और आपको पता है कि जो एनपीए की सिचुएशन है कोविड नाइन्टीन की वजह से बढ़ गई और बैंकों को बहुत बुरी तरीके से इम्पैक्ट किया इसने, और सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर अपना फाइनल डिसीजन अभी निकालेगा, ठीक है, तो वहाँ से भी कुछ चीज़ें क्लैरि क्लैरिफाई होंगी और होपफुली क्वार्टर फोर के एंड होते होते या क्वार्टर वन के आते आते बैंक्स को एनपीए रिकग्निशन करने में पूरी तरीके से मदद मिलने की संभावना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन तब तक पूरा फाइनल दे चुका होगा और बैंकों को भी पूरी चीज़ें क्लैरिफाई हो जाएंगी। रिटेल बुक बैंक की अगर हम बात करें तो वो है फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ रुपए की, जिसमें हाउसिंग और मॉर्गेज भी मिला है जो कि टेन थाउजेंड करोड़ की टोटल ओवरऑल वैल्यू ऐड करता है। तो ये कुछ फंडामेंटल्स थे जिसके ऊपर बैंक जो है अपनी पूरी तरीके से कोशिश कर रहा है उनको बेटर से बेटर बनाने की। सी आर ए आर यानी कैपिटल टू एडिक्वेसी रेशियो या capital risk to weighted average ratio, asset ratio, इसको इम्प्रूव करने के लिए बैंक जो है पूरी तरीके से कोशिश कर रहा है। और M D and CEO Murali Ramakrishnan के सुपरविजन में बैंक पूरी तरीके से अपने FUNDAMENTAL बेस को इम्प्रूव करने में सक्सेसफुली लगा हुआ है एंड आने वाले सिचुएशन में समय इसका बदल सकता है। एंड अभी इसके अंदर जो आपको डाउनफॉल देखने को मिला, it not necessarily means that it will always it will down go down in next coming time, no, absolutely not. FUNDAMENTAL सही रहेंगे, बैंक्स का एनपीए अच्छा होगा आने वाले टाइम में, तो डेफिनेटली वो जे कर्व लेता हुआ आपको दिखेगा।
So this is all, and uh, if you are new to Finance Market, hit the subscribe button and also make sure to press the bell icon to get notifications properly. And if you are interested to dim, uh, open Demat account, if you are new, then there is a link in description box of this video. You can check there and uh, take care of yourself. See you something telling new in next video.